आपको कौन से दोस्त बनाना पसंद है वे जो आपकी बात मानें आपको सम्मान दें और आप भी उन्हें उनका पूरा हप दो या फिर वे जो आपको डॉमिनेट करें जाहिर है डॉमिनेट करने वाले दोस्त आपको पसंद नहीं आएंगे अक्सर किसी से भी रिष्टा बनाते समय हम ऐसे ही लोगों का साथ पसंद करते हैं जिनसे हमारे विचारों की पटरी बैठें क्या ऐसा कोई मीटर है जो रिष्टे बनाने से पहले इसकी सक्सेस या अनसक्सेस के बारे में हमसे कुछ महत्वपूर्ण बाते शेयर कर सकें जी हां आप एस्टोलोजी को एक ऐसा ही पैमाना मान सकते हैं वैदिक जोतिश में राशियों को आधार बनाकर दो लोगों के बीच की अनुकूलता का अंदाजा लगाया जाता है वैदिक जोतिश के इनही सिध्धानतों का पालन कर हमारे अनुगवी जोतिशियों की टीम ने मिथुन राशिका सिह राशिके साथ संबंध और अनुकूलता का आतलन किया है जाने कैसी रहेगी मिथुन और सिंह की जोडी के बीच अनुकूलता और कैसे निभाएंगे ये अपना रिष्टा मिथुन और सिंह लव कमपेटेबिलिटी मिथुन और सिंह दोनों ही राशियों के लोग साथ में मिलकर दोस्ती और लगाव का एक मजबूत बंधन बनाते हैं वे दोनों चंचल प्रेमी होते हैं और मौज मस्ती की एक सामान्य भावना साजा करते हैं देखते हैं मिथुन और सिंह की जोड़ी की लव कमपेटेबिलिटी मिथुन और सिंह पहली नजर में एक दूसरे का होने की सोच लेते हैं इससे रिष्टे को आगे बढ़ने का मौका मिल जाता है सिंह को मिथुन की बुद्धिमत्ता आकरशित करती है और मिथुन को सिंह का विशिष्ट व्यक्तित्व आकरशित करता है मिथुन और सिंह राशी के लोगों के पास बात करने के लिए दुनिया भर के मुद्धे होते हैं मिथुन और सिंह की जोडी में दोनों का रिष्टा एक बार बनने के बाद बेहद शक्तिशाली और चुम्बकिय होता है मिथुन और सिंह आपस में मिलकर एक बहतरीन जोडी का निर्मान कर सकते हैं इन दोनों राशियों में एक आदर्श प्रेन जोडी बनने के पूरे गुन होते हैं अस्ट्रोलोजी के पॉइंट आफ व्यू से कहें तो मिथुन और सिंह दोनों सासी स्वभाव के होते हैं और मनोरंजन पसंद करते हैं मिथुन और सिंह के बीच कई तरह की अनुकूलताई देखने को मिल सकती है उनके संबंधों में आपसी प्रशंसा और गर्म जोशी होती है आए मिथुन और सिंह संबंधों को अधिक बहतर ढंग से समझने का प्रयास करें मिथुन और सिंह आसानी से दोस्त बन जाते हैं और धीरे धीरे इनका रिष्टा रोमांटिक होने लगता है सिंह मिथुन की अस्थिर्ता को कम करने में महत्वपून भूमिका निभाते हैं मिथुन मीठी मीठी बाते करते हैं वहीं सिंह जातकों के पास शब्दों का वह उफार नहीं होता, इसलिए सिंह मिथुन की ओर आकर्शित होते हैं। सिंह जातकों को स्वतंत्रता बेहत पसंद होती है, मिथुन जातक इस बात का बहुत सम्मान करते हैं और कूरा ध्यान रखते हैं। मिथुन और सिंह की जोड़ी के नुकसान हर विष्टे की करह मिथुन और सिंह के संबंधों में भी प्रतिकूलताई देखने को मिलती है मिथुन जातकों की अलग-अलग छेत्र में होने वाली रुची सिंह में एरश्या पैदा कर सकती है आईए मिथुन और सिह संबंधों के कुछ नुकसान बिंदूओं के माध्यम से समझने का प्रयास करें मिथुन और सिह दोनों ही आक्रमक राशिया है इसलिए उनके बीच एक छोटी सी गलत फहमी खतरनाक साबित हो सकती है मिथुन और सिह के अपने एनालिसिस अला होते है इससे तनाव की स्थिती पैदा हो सकती है सिह को मिथुन का मनमोजी और चंचल स्वभाव परेशान कर सकता है वही सिह का रिष्टों पर हावी होना मिथुन को उगर कर सकता है मिथुन और सिंग की जोडी के बीच मुख्य समस्या नजरिये को लेकर है दोनों ही अलग-अलग विचार वस्वभाव वाले लोग है जहां एक दिल से सोचता है वहीं दूसरा दिमाग से निर्ने लेना पसंद करता है मिथुन और सिंग मैरिज कमपेटेबिलिटी मिथुन और सिंग की जोडी के वैवाहिक संबंधों की बात करें तो उनका रिष्टा बिना किसी बड़ी परेशानी और वादविवाद के अपने लक्षे तक पहुँच सकता है कभी-कभी मिथुन राशी के लोग अपनी बातचीत के दौरान व्यंग्य और छिपे हुए शब्दों का इस्तिमाल करते हैं हालांकि उनकी मनशा गलत नहीं होती लेकिन कभी-कभी सिंग को इन बातों से चोट पहुँच सकती है मिथुन और सिंग की जोड़ी एक बहतरी मेल हो सकता है मिथुन के बातचीत करने का अंदाज सिंग को पसंदाता है कई बार दोनों की मैरिड लाइफ में कुछ दिक्कत हो सकती है दोनों अपनी स्वतंत्रता में दूसरों का दखल नहीं चाहते हालांकि मिथुन और सिंग मिलकर किसी बड़ी समस्या को दूर करने के लिए एक साथ पूरी तरह से काम करते है किसी भी तरह के विवाद को वे दोनों ही मिलकर निटा देते है मिथुन और सिंग सेक्सुल रिलेशन्शिप मिथुन एयर साइन है, इसके लौड बुध है वही सिंग फायर एलिमेंट की राशी है इसके लौड सन होते हैं इन्हें गर्मी जुनून और एक दूसरे के लिए मर मिटना पसंद होता है आए इनके सेक्सुल रिलेशन्शिप के बारे में कुछ जाने मिथुन और सिंह अपने रिष्टे को मन से बनाते हैं इसलिए इंटीमेसी इनके रिष्टे को और मजबूट करती है मिथुन इंटीमेसी के दौरान कुछ नया करते हैं और सिंह अपनी उर्जा से मिथुन का साथ देता है हालांकि कई बार बेडरूम में मिथुन बचकाना व्यवहार कर जाते हैं लेकिन फिर भी सिंध इन पलों को मज़ेदार बनाने की कोशिश करते हैं मिथुन और सिंध की जोडी में दोनों ही कामुक राशिया है बेडरूम में वे एक दूसरे के साथ पूरी तरहे इंवॉल्व होना पसंद करते हैं मिथुन और सिंध दोनों ही जीवन को पूरे उच्साह और आनंद के साथ जीते हैं हालांकि जीवन के लिए उनके पास अलग-अलग नजरिये हो सकते हैं लेकिन इस संबंध में भी उनके मतभेद वे खुद ही दूर कर लेते हैं सिंध का स्थिर स्वभाव रिष्टे के अविश्वास को शांत करेगा वही जीवन के लिए मिथुन का आनंद दायक दृष्टिकोन सिंध को खुश रखेगा मिथुन और सिंध की जोड़ी अध्भुत और आदश जोड़ियों में से एक हो सकती है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो माई नेक्स्ट न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें